हेलो हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का अपने इस प्यारे से परिवार में स्वागत है। जैसा कि आप जानते ही हैं, आपकी रीजनिंग की जर्नी चल रही है और इस जर्नी में डायरेक्शन और डिस्टेंस चैप्टर की आपको प्रिपरेशन कराई जा रही है। स्मार्ट ट्रिक विथ कंसेप्ट के साथ रिलेवेंट आए हुए क्वेश्चन ही। ये सारे क्वेश्चन जो आपको कराए जा रहे हैं, ये ना बैक ईयर आए हुए रिपीटेड क्वेश्चन ही हैं। तो फाइनली इसकी सिक्स क्लास आपको अपने यूट्यूब चैनल पे प्लेलिस्ट में जब जाएंगे तो रिकॉर्डेड फॉर्म में आपको सारी क्लासेस फ्री में मिल जाएंगी। तो आज हम 48 नंबर क्वेश्चन से स्टार्टिंग करते हैं और सिक्स टाइप इसके पूरे कंप्लीट हो चुके हैं, बहुत ही अच्छे तरीके से हमने पढ़ लिया है। ये बेटा आज आपकी लास्ट क्लास है डायरेक्शन और डिस्टेंस की, दिशा और दूरी चैप्टर की। बस आप लोग से एक ही अनुरोध है कि वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप इस वीडियो को शेयर लिस्ट पे ज़रूर ऐड कीजिए। आज देखते हैं आपका 48 नंबर, 48 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है और यहाँ से आपका टाइप नेक्स्ट शुरू हो जाता है, जो कि टाइप कौन सा है, टाइप आपका सेवन है। यहाँ से बेटा आपका टाइप सेवन स्टार्ट हो जाता है, टाइप सेवन। और इस टाइप सेवन में आपसे कुछ ट्रेन, रेलगाड़ी से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जो कि उससे निकलने वाला जो स्मोक धुआं है उसकी दिशा आपसे पूछी जाएगी। तो देखते हैं लैंग्वेज क्या है, टाइप आपका कौन सा स्टार्ट हुआ है आज, तो बोलेंगे टाइप आपका सेवन जो कि स्टार्ट हो चुका है, करेक्ट। अब इस सेवन टाइप में आपसे कैसे, किस टाइप से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो सबसे पहले इसमें धुएं, कौन सा धुआं, ट्रेन से जो बेटा धुआं निकलेगा उसकी दिशा आपसे पूछी जाएगी। तो क्वेश्चन पढ़िए पहले क्या लिखा है, एक रेलगाड़ी, एक रेलगाड़ी जो कि किस कंडीशन में चल रही है। अब देखिए आगे क्या है, एक रेलगाड़ी दक्षिण से उत्तर की ओर चल रही है और हवा का प्रवाह पश्चिम से पूर्व की ओर है, तो रेलगाड़ी से निकलने वाले धुएं की दिशा बताइए। हाँ, A train is running from south to north and the air flow is from west. हाँ, इसके बाद west to east, find the direction of smoke. हाँ, धुएं की दिशा बताइए क्या होगी। तो इसके लिए आपको सबसे पहले तो एक फार्मूला हम लिखा रहे हैं जो कि आपको याद रखना है। वो फार्मूला आपका क्या बनेगा, जस्ट आपको लिखाने ही जा रहे हैं। देखिए आपको फार्मूला लिखना है, जो स्मोक का फार्मूला आपका बनेगा धुएं का, Opposite to, opposite to running train, opposite to running train plus opposite to running train plus air direction, plus air direction. ये बेटा आपका फार्मूला बन जाएगा, करेक्ट। चलिए स्मोक का मैंने फार्मूला क्या लिखाया, तो आप बोलेंगे स्मोक का फार्मूला लिखाया गया opposite to running train plus plus air direction. ये बेटा आपको फार्मूला याद रखना है ट्रेन वाले कंसेप्ट के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। चलिए अब बारी आती है कि फार्मूला तो लिख लिया सर, अब इसको सॉल्व कैसे करें। तो सॉल्व भी आपका इतने ही आसान वे में हो जाएगा। आपसे पूछा क्या गया है, सबसे पहले देखिए धुएं की दिशा आपसे पूछी गई है, स्मोक। तो स्मोक का फार्मूला आपको क्या लिखवाया है मैंने, अब बारी आती है इसको सॉल्व करने की, करेक्ट। तो देखिए अब आप यहाँ से इसको करिए सॉल्व। जब आप सॉल्व करेंगे तो आप फार्मूला आपने क्या लिखा है, आप बोलेंगे फार्मूला जो स्मोक का मैंने लिखा है वो है अपोजिट टू रनिंग ट्रेन। अब बात आती है कि ट्रेन किस दिशा से किस दिशा में चल रही है। एक ट्रेन है, एक ट्रेन दक्षिण दिशा से, दक्षिण से उत्तर की ओर चल रही है। देखिए बेटा ये आपकी साउथ से, साउथ से किस डायरेक्शन में चल रही है, नॉर्थ डायरेक्शन में, करेक्ट। जो कि क्या है ट्रेन। अच्छे से बनाते हैं फिगर से, आप अच्छे से समझ पाएँ। देखिए एक बेटा ट्रेन है, क्या ट्रेन, जो कि ये ट्रेन साउथ डायरेक्शन से नॉर्थ डायरेक्शन में जा रही है। हाँ, साउथ डायरेक्शन से, साउथ से नॉर्थ दिशा में चल रही है, करेक्ट। तो ये बताइए कि मैंने क्या लिखाया, अपोजिट टू रनिंग। हाँ देखो अपोजिट टू रनिंग ट्रेन, जो ट्रेन जिस दिशा में, जिस दिशा से जिस दिशा में जा रही है, साउथ से नॉर्थ दिशा में जा रही है, तो इसके धुएं की जो डायरेक्शन हो जाएगी वो जस्ट ट्रेन के अपोजिट साइड में हो जाएगी। हाँ, तो ये धुएं की दिशा क्या हो जाएगी, नॉर्थ से, नॉर्थ से ये बेटा आपकी धुएं की है, धुएं स्मोक, स्मोक क्या हो जाएगा? जस्ट नो इसके अपोजिट, ट्रेन के अपोजिट, तो क्या हो जाएगा ये? साउथ डायरेक्शन में आ जाएगी। बात आई समझ में? तो क्या हो जाएगा? Opposite to running train smoke की डायरेक्शन। एक ट्रेन थी जो कि साउथ दिशा से नॉर्थ दिशा में जा रही थी, उसके धुएं की डायरेक्शन क्या हो जाएगी? इसके अपोजिट, वो हो जाएगी नॉर्थ से साउथ में। करेक्ट, इतनी बात समझ में आई बहुत ही अच्छे तरीके से। प्लस प्लस मैंने क्या लिखा है? Air direction, एयर का फ्लो तो देखिए क्या है। अब देखिए एक रेलगाड़ी दक्षिण से उत्तर की ओर चल रही है, इतना तो हमने समझ लिया विथ फिगर। इसके बाद और हवा का प्रवाह, हाँ हवा का फ्लो, एयर फ्लो, और हवा का प्रवाह पश्चिम से पूर्व की ओर है। हवा का जो प्रवाह है क्या है? हवा का जो प्रवाह है पश्चिम से पूर्व की ओर है, करेक्ट। तो रेलगाड़ी से निकलने वाले धुएं की दिशा क्या होगी बताइए? हवा का प्रवाह क्या है? जो आप बोलेंगे एयर है बेटा, एयर, एयर, इसमें एयर, देखिए एयर, एयर जो है क्या ईस्ट, सॉरी वेस्ट डायरेक्शन से, वेस्ट डायरेक्शन से ईस्ट डायरेक्शन में है, करेक्ट। क्या ईस्ट डायरेक्शन में हवा का प्रवाह क्या है? वेस्ट से ईस्ट, तो यहाँ पे आप क्या लिखेंगे? ईस्ट, करेक्ट। बात आई समझ में? तो देखिए अब इसी की तो बेटा डायरेक्शन पूछी गई थी, तो क्या हो जाएगा? साउथ ईस्ट। स्मोक की दिशा क्या हो जाएगी बेटा आपकी? साउथ ईस्ट। ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आंसर नंबर कौन सा मैच कर रहा है? आप बोलेंगे प्यारे तरीके से साउथ ईस्ट, जो कि आंसर नंबर बी, दक्षिण पूर्व दिशा। बात समझ में आई? बहुत ही प्यारा क्वेश्चन था। फार्मूला आपको याद रखना है, ट्रेन वाले कंसेप्ट पे क्या फार्मूला याद रखना है? दिशा पूछी जाएगी किसकी? ट्रेन से निकलने वाले धुएं की। तो आपको क्या करना है, स्मोक का जो फार्मूला बनेगा आपका क्या बनेगा? स्मोक का formula smoke is equal to opposite to running train plus air direction है, एयर का फ्लो है तो उसको भी बेटा ऐड करेंगे। यहाँ पे एयर फ्लो था तो उसको भी ऐड कर लिया, तो क्या बना? साउथ ईस्ट। दिशा कौन सी आ गई? South east. Option number B आपका करेक्ट है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट आपका उनचास नंबर क्वेश्चन देखिए क्या बोला गया आपसे। उनचास नंबर क्वेश्चन भी आपको बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। एक रेलगाड़ी दक्षिण से उत्तर की ओर जा रही है, दक्षिण से उत्तर की ओर जा रही है। सबसे पहले आपने फार्मूला क्या लिखा, तो फिर से रिपीट कर लेंगे फार्मूला अपना। फार्मूला आपने लिखा था स्मोक का जो फार्मूला लिखा था, एक बार फिर से रिपीट करा दे रहे हैं ताकि आपको याद रहे। स्मोक का फार्मूला आपने लिखा था opposite to, opposite to, opposite to running train, running train, correct. अच्छे से लिखिए यार, प्लस प्लस एयर Direction. ये आपने फार्मूला लिखा था बहुत ही प्यारे तरीके से। तो आप बताइए इस क्वेश्चन को कितने इजी वे में आप सॉल्व कर सकते हैं, बताइए। क्या आपसे लिखा है, एक रेलगाड़ी, एक रेलगाड़ी दक्षिण से उत्तर की ओर जा रही है। सबसे पहले सॉल्व करेंगे यहाँ पे, तो आप क्या लिखेंगे, स्मोक का जो फार्मूला आपने लिखा क्या है, अपोजिट टू रनिंग ट्रेन। एक रेलगाड़ी दक्षिण से उत्तर की ओर जा रही है तो इसके धुएं की दिशा क्या हो जाएगी, जब बेटा दक्षिण से उत्तर की ओर जा रही है तो इस धुएं की Direction जस्ट इसके अपोजिट हो जाएगी, क्या हो जाएगी, साउथ। क्या हो जाएगी, साउथ। इसके बाद प्लस, प्लस एयर Direction को भी, भी तो ऐड करेंगे। तो देखिए एक रेलगाड़ी दक्षिण से उत्तर की ओर जा रही है तो उससे निकलने वाले धुएं की दिशा क्या होगी। अब एयर फ्लो आपको नहीं दिया है, धुएं की दिशा जब नहीं दी गई तो वहां पे बेटा आ जाएगा क्वेश्चन मार्क, करेक्ट। इसके बाद तो क्या हो जाएगा, आपका आंसर हो जाएगा बेटा साउथ Direction ही हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे आपको एयर फ्लो की दिशा मतलब एयर फ्लो की कंडीशन आपको नहीं दी गई है। तो आंसर कौन सा हो जाएगा, आंसर नंबर आपका साउथ Direction जो कि सी आपका करेक्ट है। बात समझ में आई। स्मोक का फार्मूला आपने क्या लिखा था, opposite to running train plus plus air direction, correct. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। पचास नंबर देखिए आपसे क्या बोला गया है। पचास नंबर क्वेश्चन आपसे बोला गया है एक रेलगाड़ी उत्तर की ओर जा रही है, करेक्ट। एक रेलगाड़ी बेटा उत्तर की ओर जा रही है और हवा का प्रवाह दक्षिण की ओर है, दक्षिण की ओर है, तो रेलगाड़ी से निकलने वाले धुएं की दिशा क्या होगी। फार्मूला आपने लिखा था स्मोक का, हाँ स्मोक का जो आपने फार्मूला लिखा था क्या लिखा था, opposite to running train plus plus air direction. एक रेलगाड़ी रेलगाड़ी उत्तर की ओर जा रही है तो इसका जो धुएं की दिशा हो जाएगी उत्तर से क्या हो जाएगी, साउथ। हाँ क्या हो जाएगी, आप बोलेंगे साउथ। इसके बाद प्लस एयर Direction को भी तो ऐड करेंगे, दिया गया तो ऐड कीजिए, नहीं दिया गया तो डेटा उसका नहीं आप लिख पाएंगे। हाँ चलिए अब फाइनली यहाँ पे लेकिन आपको दिया गया और हवा का प्रवाह दक्षिण की ओर है, क्या हुआ, हवा का प्रवाह है वो भी आपका दक्षिण की ओर है।
तब रेलगाड़ी से निकलने वाले धुएँ की दिशा क्या होगी? तो बेटा जब साउथ में साउथ को ही जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा? साउथ ही तो आएगा। करेक्ट। आंसर क्या हो जाएगा आपका? आप बोलेंगे प्यारे तरीके से साउथ ही आ जाएगा। ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए कितने प्यारे तरीके से आप सॉल्व कर पा रहे हैं। आंसर नंबर आपका दक्षिण, जो कि बी करेक्ट है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इक्यावन नंबर क्वेश्चन देखिए आपसे क्या पूछा गया है। एक रेलगाड़ी उत्तर की ओर मुख करके खड़ी है। अब बेटा जो आपकी ट्रेन है, a train is stopped with with its from face in the north side. जहाँ पे बेटा जब आपकी जो ट्रेन है वह खड़ी है, हाँ, the air flow is from west to east, हाँ, find the direction of the smoke coming out from the train. अब देखिए यहाँ पे ये तो बेटा आपका और इजी कंसेप्ट बन जाता है। अभी आपकी ट्रेन क्या चल रही, क्या कंडीशन थी, वो चल रही थी, पर अब यहाँ पे जो आपकी ट्रेन है स्टॉप खड़ी है, हाँ, अब यहाँ पे स्टॉप है आपकी ट्रेन। जब आपकी ट्रेन स्टॉप होती है तो यहाँ पे आपका फार्मूला बेटा चेंज हो जाता है। वो फार्मूला आपका क्या हो जाएगा, आपको लिखाने जा रहे हैं। एक रेलगाड़ी उत्तर की ओर, उत्तर की ओर केवल बेटा मुख करके खड़ी है, तो यहाँ पे जो आपका फार्मूला बनेगा स्मोक का, वो फार्मूला जो आपका बनेगा स्मोक का, जो यहाँ पे फार्मूला बन जाएगा स्मोक इज इक्वल टू, अभी बेटा आपकी ट्रेन नहीं चल रही है ना, करेक्ट, जब आपकी ट्रेन खड़ी है तो smoke is equal to air, air direction, क्योंकि बेटा यहाँ पे रेलगाड़ी आपकी खड़ी है। जब रेलगाड़ी आपकी खड़ी है, जब रेलगाड़ी खड़ी हो, करेक्ट, जब आपकी रेलगाड़ी खड़ी हो तो आपका फार्मूला ये बन जाएगा प्यारा सा। तब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे, बहुत ही आसान वे में सॉल्व कर, कर सकते हैं। देखिए क्वेश्चन पढ़िए, क्या लिया क्या है, एक रेलगाड़ी उत्तर की ओर मुख करके खड़ी है, करेक्ट, उत्तर की ओर मुख करके खड़ी है और हवा का प्रवाह, हवा का प्रवाह पूर्व की ओर है। हवा का प्रवाह जो है बेटा क्या है, पूर्व की ओर। तो आपने फार्मूला क्या लिखा, स्मोक Is equal to air direction. जिस डायरेक्शन अभी वो बेटा जब खड़ी है, जब ट्रेन आपकी खड़ी है, हाँ एक ट्रेन है, एक ट्रेन है जो कि नॉर्थ दिशा की ओर मुख करके खड़ी है, ये क्या है आपकी ट्रेन। जब बेटा ट्रेन खड़ी होती है तब केवल जब इस, जब इसको, हाँ ये आपकी ट्रेन क्या कंडीशन है, चालू है, तभी तो बेटा धुआँ निकलेगा। हाँ चाली, चालू कंडीशन में है, बंद नहीं है, तभी तो धुआँ की डायरेक्शन आप बता पाएँगे। जब धुआँ निकलेगा तभी उसकी डायरेक्शन बता पाएँगे। पर ये ट्रेन खड़ी है, स्टेशन पे चलने वाली है, अभी चल नहीं रही है, नॉर्थ दिशा की ओर मुख करके खड़ी है। ये बात समझ में आई। इसके बाद इसकी जो जब ट्रेन खड़ी होती है और हवा जिस डायरेक्शन में चलेगी उसका धुआँ भी उसके साथ साथ चला जाएगा, हवा के साथ साथ, करेक्ट, हम भी हवा के साथ साथ चलो, तो हवा के साथ चला जाएगा। तो क्या जब रेलगाड़ी उत्तर की ओर मुख करके खड़ी है और हवा का प्रवाह क्या है बेटा, पूर्व, ईस्ट, तो आंसर क्या हो जाएगा? बड़े ही प्यारे तरीके से आप बोलेंगे ईस्ट, जो कि आपका करेक्ट आंसर है। हवा के साथ साथ कौन सा, ए नंबर, पूर्व, करेक्ट। साथ ही चल, चलिए अब बेटा यहाँ से बावन नंबर और तिरपन नंबर, इसके बाद चौवन नंबर, करेक्ट, इसके बाद खत्म। चलो ये बावन नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या लिखा है। बावन नंबर क्वेश्चन भी आपका नेक्स्ट लेवल शुरू हो जाता है। आपने कितने लेवल कंप्लीट कर लिए, तो आप बोलेंगे हमने सात टाइप कंप्लीट कर लिए, सेवन टाइप। और हमें लग रहा है आपका सेवन नहीं होगा बेटा, एट टाइप कर लेना, क्योंकि आप देख लेना आपको सेवन टाइप तो कंप्लीट करवा दिया गया, तो ये आपका एट टाइप हो जाएगा, करेक्ट। इसके बाद हवा के साथ साथ वाले कर लिए, इसके बाद आ जाता है आपका टाइप फाइनली नेक्स्ट। ये आपका जो टाइप है बहुत ही इंपॉर्टेंट बन जाता है। Direction Distance में जो आपने मैंने बताया टाइप फोर और टाइप ये आपका लास्ट कौन सा है, आप बोलेंगे ये आपका टाइप, टाइप नाइन है, करेक्ट। इस ये बेटा आपका कोडेड डायरेक्शन से रिलेटेड, कोड आपको कोडेड डायरेक्शन दी जाएँगी। जैसे कि क्वेश्चन आप पढ़िए क्या आपको दिखा दिया गया है, ये आपका पहले तो आपका कोडेड डायरेक्शन से है, क्या कोडेड, Coded direction, correct, coded direction. अब देखिए कैसे कोडेड डायरेक्शन है आपको बता रहे हैं। क्वेश्चन देखिए, P has Q is equal to Q is in 12 kilometre south of P, correct. इसके बाद ये आपको कुछ कंडीशन दी गई है हिंदी में, P has Q is equal to Q P के 12 किलोमीटर, 12 किलोमीटर दक्षिण में है। ये आपको कोडेड डायरेक्शन एग्जाम में ही दी जाएंगे, आप घर से याद करके मत जाना, करेक्ट। ये आपकी कंडीशन दी गई है और फाइनल कंडीशन आपको ये बना के पूछ रहा है, कौन सी, ये वाली। इसको सॉल्व करने के लिए आपको थोड़ा माइंड की यूज करना पड़ सकता है। क्यों, देखिए होते बहुत इजी हैं, एक से दो बार आप प्रैक्टिस करेंगे आपसे बनने लगेंगे। देखिए क्या दिया गया है बेटा, Q has, Q has, P has Q, P has Q is equal to Q P के 12 किलोमीटर दक्षिण में है। पहले तो लिखिए क्या लिखा है, P has Q, correct. क्या लिखा है, Q, Q जो है P के, P के 12 किलोमीटर, 12 किलोमीटर बेटा क्या है, साउथ में है, करेक्ट, साउथ में है। इसी कोडेड डायरेक्शन से देखो आपको ये सिचुएशन बनवा के, बना के दिए यदि आर हैज एस, हाँ तो देखिए ये क्या हो जाएगा, P हैज Q था जैसे, उसी कंडीशन को क्या इसने किस फॉर्मेट में चेंज किया है, R has, R has S is equal to, R has S is equal to, जैसे कि आपका P has Q, Q P के 12 किलोमीटर साउथ में है, ऐसे ही आपका क्या इस सिचुएशन को बना दिया गया है, R has S, R has S जो हो जाएगा बेटा S, S जो है वह, S जो है वह R के, S जो है वह R के 12 किलोमीटर, 12 किलोमीटर साउथ में हो जाएगा। बात समझ में आई, इसका कहने का रोल ये था। अब मीन आप I hope समझ पाए होंगे, करेक्ट। तो देखिए अब आसान वे में आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। समझ पाए बेटा क्या लैंग्वेज लिखी थी। अब इसकी बारी आती है सॉल्व करने की, तो करते हैं ना सॉल्व। जैसे देखो क्या हो जाएगा, P, P Q, हाँ P has Q is equal to Q is in 12 kilometre south of P, तो ऐसे ही हो जाएगा R has, R has S, S जो है वह आर के, S जो है वह आर के 12 kilometre south of, south of करेक्ट, समझ पाए आप? तो देखिए इसको सबसे पहले तो इसका फिगर आपको बनाना पड़ेगा, उसी के माध्यम से आप इसका आंसर दे पाएंगे। तब आपसे पूछा क्या गया है, तो तो यू के सापेक्ष एस की कौन सी दिशा में होगा। आप याद कीजिए सापेक्ष, हाँ, विथ रिस्पेक्ट टू कौन से टाइप में करते थे, फोर में। और फोर टाइप में दिशा बताने के लिए, दिशा और दूरी बताने के लिए आपको मैंने क्या कहा था, इसको आप बेसिक मेथड से करेंगे, जो कि आप इसका ग्राफ बनाते थे, उसके बाद ट्रायंगल बनाने की कोशिश करते थे। एज अ सिमिलरली आप इसमें भी यूज करेंगे वैसे ही। तो देखिए पढ़, पढ़ते जाइए एक एक लाइन और करते जाइए, तो क्या हो जाएगा आपका, हो जाएगा आर एस जो है वह आर के 12 किलोमीटर साउथ में है। एस जो है, एस वह आर के, हाँ, पहले तो इसकी मीनिंग समझिए आप क्या लिखा है। एस जो है, एस वह आर के 12 किलोमीटर साउथ में है। एस जो है वह आर के 12 किलोमीटर साउथ में है। एस, एस जो है बेटा वह आर के, एस जो है वह आर के, एस जो है वह आर के, आर के 12 किलोमीटर साउथ में है। कितने बेटा, 12 किलोमीटर। बात समझ पाए? बहुत बढ़िया। इसी प्रकार नेक्स्ट ये पढ़िए, लैंग्वेज क्या लिखी है, ये वाली तो अभी आपने सॉल्व करी, नेक्स्ट लिखी P at the rate Q, P at the rate Q, P is in six kilometre south, P is in six kilometre west of Q, P has P at the rate Q, P at the rate Q मतलब कि इससे रिलेटेड को, हाँ, T at the rate S. जैसे कि आपका P at the rate Q is equal to P Q के 6 किलोमीटर पश्चिम में है। क्या P जो है वह Q के 6 किलोमीटर पश्चिम में है। ऐसे ही बेटा आपका ये हो जाएगा T जो है वह S के 6 किलोमीटर पश्चिम में है। बात समझ में आई? चलिए क्या है, P at the rate Q, T at the rate S से, इससे आपको कंपेयर कराना है। ये कोडेड डायरेक्शन में थोड़ा सा आपको बेटा माइंड लगाना है, एक से दो बार क्वेश्चन करेंगे इजीली आपके होने लगेंगे। करेक्ट। जैसे कि आपको दिया गया P at the rate Q, P जो है P Q के 6 किलोमीटर पश्चिम में है, तो ऐसे हो जाएगा टी एस के, टी जो है बेटा वह एस के, टी एस के, टी जो है वह एस के, एस के 6 किलोमीटर, 6 किलोमीटर बेटा पश्चिम दिशा में है। करेक्ट। इसके बाद इसके बाद फाइनली लास्ट वाली सिचुएशन देखिए क्या लिखी है आपकी, P percentage Q, P percentage Q, P is in 8 kilometre north of Q, P percentage Q, P Q के 8 किलोमीटर उत्तर में है, P जो है वह Q के 8 किलोमीटर उत्तर में है। वैसे ही इसको इस सिचुएशन से क्या किया है, U परसेंटेज T, जैसे कि P परसेंटेज Q है, P percentage Q, P Q के 8 किलोमीटर उत्तर में है, P जो है बेटा Q के 8 किलोमीटर उत्तर में है, तो U T के 8 किलोमीटर उत्तर में हो जाएगा, U जो है वह T के 8 किलोमीटर उत्तर में हो जाएगा। जैसे कि लिखा है ना P Q के 8 किलोमीटर उत्तर में, वैसे हो जाएगा U T के 8 किलोमीटर उत्तर में। U जो है बेटा वह T के 8 किलोमीटर, आ, U बेटा हो जाएगा आपका U, U करेक्ट, 8 किलोमीटर मीटर उत्तर में है। बात समझ पाए बेटा आप बहुत ही प्यारे तरीके से। फाइनली ये इससे ये छोटी ही रहेगी, थो, थोड़ा छोटा बना लेते हैं क्योंकि आपको ट्रायंगल बनाने में फिर आसानी हो, करेक्ट। चलो अब यहाँ से पूछा क्या गया, यहाँ से आपको पूछा गया है फिर तो u के सापेक्ष, तो u के सापेक्ष s किस दिशा में है, जिसके सापेक्ष पूछा जाए आपको वहां से एरो खींच देना है बेटा। क्या, जिसके सापेक्ष पूछा जाए वहां से आपको एरो खींच देना है। तो u के सापेक्ष, तो बेटा हाँ, तो u के सापेक्ष s किस दिशा में, u के सापेक्ष, कलर चेंज करिए ना, तो u के सापेक्ष s किस दिशा में, बताइए। कितना आसान क्वेश्चन था, एक से दो बार प्रैक्टिस करेंगे आ जाएगा। तो u के सापेक्ष s बेटा देखिए एरो आपका जा रहा है नीचे साउथ, लेफ्ट जा रहा है राइट में, आज बोलेंगे right, south east, south east, ये एरो क्या हो जाएगा साउथ ईस्ट। अगर बेटा आपने इसमें केवल उसने डायरेक्शन पूछी है ना, जो कि south east, option number C आपका करेक्ट है। यहाँ पे अगर इसकी दूरी भी पूछ देता तो आप कैसे बताते, यहाँ पे जो बेटा इसकी दूरी हो जाती, देखिए कैसे ट्रिपलेट यूज कीजिए, तीन चार पाँच का होता था ट्रिपलेट, क्या होता था आप बोलेंगे ट्रिपलेट जो अपना होता था तीन चार और पाँच का, ठीक है। आप कहेंगे अरे यार भैया सर जी ये कौन सा ट्रिपलेट आपने लिखा दी, ये तो इससे मैच ही नहीं कर रहा। अरे भाई इसी का डबल किया गया है, कैसे देखो तीन का डबल करेंगे तो आपका क्या हो जाएगा सिक्स, फोर का डबल करेंगे हो जाएगा आपका एट, फाइव के डबल करेंगे हो जाएगा आपका टेन। तो बेटा इसी ट्रिपलेट को इसने बस डबल किया था, करेक्ट, इसी ट्रिपलेट को इसने डबल किया था। देखिए छः आठ दस हो जाएगा ना, कितनी दूरी हो जाएगी बोलेंगे दस किलोमीटर। अगर दूरी भी पूछता तो वो भी आप बता दें कितना, दस किलोमीटर, करेक्ट। आंसर नंबर आपका साउथ ईस्ट जो कि सी का आपका करेक्ट है। चलते हैं अपना भैया नेक्स्ट क्वेश्चन में।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपसे क्या बोला गया है, ये भी बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। हाँ ये भी आपका डेटा गिवन है, कोडेड Direction से है, टाइप नाइन चल रहा है लास्ट, करेक्ट। चलिए P at the rate Q, correct, P at the rate Q is equal to P is in six kilometre east of Q, P is in six kilometre east of Q. हाँ, P at the rate Q, P Q के छः किलोमीटर पूर्व में है। जैसे क्या लिखा आपका P जो है बेटा वह Q के, ऐसे किस सिचुएशन से इसको रिलेट करा गया आप बोलेंगे ये आपकी लिखी है ना सर जी, बहुत ही प्यारे तरीके से हमको दिख भी रही है, करेक्ट। जैसे आपको P at the rate Q से संबोधित कराया गया है, इसी का सिचुएशन क्या बना दी गई है, A at the rate B, A at the rate B. हाँ, जैसे कि आपका P जो है वह Q के 6 किलोमीटर पूर्व में है, ऐसे ही आपका ये हो जाएगा A B के 6 किलोमीटर पूर्व में हो जाएगा। A जो है वह B के 6 किलोमीटर क्या हो जाएगा बेटा, आप बोलेंगे सर जी बड़े ही प्यारे तरीके से पूर्व में, करेक्ट। जैसे कि आपका P at the rate Q, correct, A at the rate B, A at the rate B। बेटा समझ पा रहे हैं ना, I hope समझ पा रहे हैं। एक से दो बार प्रैक्टिस देखो करनी पड़ेगी, कोडेड Direction है, इंपॉर्टेंट आप, आप बन जाता है और इस प्रकार के बहुत क्वेश्चन आपके अच्छे लेवल में मिलेंगे, करेक्ट। चलिए तो इसमें आपको दिमाग का यूज करना ही पड़ेगा, करेक्ट। चलिए हाँ, तो देखो जैसे कि आपने लिखा P at the rate Q, P at the rate P जो है वह Q के 6 किलोमीटर पूर्व में, ऐसे हो जाएगा A जो है B के, A जो है वह B के, A जो है A वह B के 6 किलोमीटर पूर्व में, समझ पाए ना। चलिए A जो है, A जो है वह B के, वह B के 6 किलोमीटर, 6 किलोमीटर, 6 किलोमीटर, 6 किलोमीटर पूर्व में है, करेक्ट, समझ पाए, बहुत ही प्यारे तरीके से। इसके बाद देखिए सेकंड सिचुएशन आपको क्या दी गई है, P has Q, P has Q, P, P has Q, Q is in 4 kilometre north of P, P has Q मतलब B has C, B has C, Q P के 4 किलोमीटर पूर्व में है, Q जो है वह P के 4 किलोमीटर पूर्व में, ऐसे ही हो जाएगा आपका B has C, C B के 4 किलोमीटर पूर्व में है, C जो है वह B के, C जो है वह B के, C जो है वह B के, हाँ 4 किलोमीटर, 4 किलोमीटर पूर्व में है, C जो है वह B के, C जो है वह B के, हाँ 4 किलोमीटर, 4 किलोमीटर पूर्व में है। समझ पाए बेटा, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलिए इसके बाद देखिए इसके बाद देखिए आपकी लास्ट सिचुएशन आपकी ये दी गई है, P percentage Q, P percentage Q, Q is in 12 kilometre south of P. हाँ, P percentage Q, Hindi language में देख लेते हैं, P percentage Q, Q P के 12 किलोमीटर दक्षिण में है, Q जो है वह P के 12 किलोमीटर दक्षिण में है। ऐसे C percentage D, C percentage D, D जो है वह C के 12 किलोमीटर दक्षिण में है, D जो है वह C के, D जो है वह C के 12 किलोमीटर दक्षिण में है, D जो है बेटा वह C के, D जो है देखिए जो आपका D है, हाँ D पॉइंट D वह C के 12 किलोमीटर पूर्व में है, 12 किलोमीटर पूर्व में है। कितना हो जाएगा ये पूरी 12 किलोमीटर, करेक्ट बेटा कितनी आप बोलेंगे प्यार तरीके से 12 किलोमीटर, 12 किलोमीटर। तो यहाँ से यहाँ तक की पूरी डायरेक्शन कितनी है, हाँ मतलब डिस्टेंस कितनी है आप बोलेंगे 12 किलोमीटर। ऑलरेडी ये 4 किलोमीटर है इतना, तो इतना पार्ट आपका क्या हो जाएगा, इतना पार्ट आप बोलेंगे सर जी 12 में से 4 घटाएंगे तो हो जाएगा आपका 8 किलोमीटर। बात समझ पाए? बहुत बढ़िया। इसके बाद बेटा आपसे पूछा क्या गया है, पूछा गया है बेटा आपसे तब, तब now then, then how far and in which direction is D from A, D from A, Hindi language देखते हैं। तब डी ए से कितना और किस दिशा में है, तब डी जो है वह ए से, डी जो है वह ए से, तो जिसके रिस्पेक्ट पूछा जाए आपको बड़े ही अच्छे हाँ ख्यालों से सोचना है, वहां से तीर चला दीजिए, हम भाई आपके पास आ रहे हैं। डी जो है वह ए से, डी जो है वह ए से, हाँ लो ये से एरो लगा दो, कितना और किस दिशा में है ये आपसे पूछा गया है। चलिए इसको भी सॉल्व करते हैं प्यार भरी नजरों से। कौन सा कलर ले लें, हाँ कलर लेते हैं ना ग्रीन। चलो देखिए, तब डी ए से कितना और किस दिशा में है, हाँ डायरेक्शन, हाँ और दिशा दोनों ही आपसे, मतलब दिशा और दूरी दोनों ही बेटा आपसे पूछ ली गई। देखिए आप बोलेंगे सबसे पहले तो इसकी दिशा निकालिए, डायरेक्शन निकालिए। क्या बोले डायरेक्शन, देखिए ग्राफ आपका जा रहा है नीचे, ऐसे देखिए नीचे, हाँ साउथ, करेक्ट साउथ। इसके बाद लेफ्ट जा रहा है या राइट, आप बोलेंगे सर जी ये तो राइट नहीं लेफ्ट जा रहा है, राइट नहीं लेफ्ट जा रहा है, क्या हो जाएगा वेस्ट, साउथ वेस्ट। इसके बाद इसकी दूरी क्या हो जाएगी बेटा, छः आठ, तो ये क्या हो जाएगी, जनरल सी बात है, ट्रिपलेट आपका तीन चार पाँच वाला तो इसका डबल किया गया हो जाएगा आपका दस किलोमीटर।
टेन किलोमीटर तो देखिए अठारह किलोमीटर वाले तो आपको पहले ही काट देना है ना, ए और डी आपका खत्म, बचे दस वाले दो। देखिए साउथ वेस्ट, साउथ वेस्ट, हाँ तो ये देखिए ऑप्शन नंबर राइट आपका कौन सा होगा, बी, दस किलोमीटर साउथ वेस्ट, दक्षिण पश्चिम। आई होप समझ में आया होगा, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन था। इसी शब्दों में इसको हाँ क्या करना है आपको, backup practice revision, backup practice revision. इसके बाद बेटा Direction चैप्टर की है पूरा हाँ सीरीज खत्म होती है इस चैप्टर की। तो बेटा आप, आपको क्या करना है, अब आपको ये करना है जितना भी आपने पढ़ा है, ठीक है, इन्हीं सारे टाइपों में से आपका दुनिया का कोई भी क्वेश्चन बनेगा इन्हीं टाइपों में से आएगा एक से नौ के बीच में। अब आप Direction Distance चैप्टर से दुनिया का कोई भी क्वेश्चन आ जाए आप सॉल्व कर सकते हैं सौ परसेंट, ठीक। चलिए तो बेटा ये चैप्टर को होता है एकदम बिल्कुल विराम करते हैं। बाकी वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। हाँ फ्री में बेटा आपको ये किसके माध्यम में, यूट्यूब के माध्यम से आप जब प्लेलिस्ट में जाएंगे तो रिकॉर्डेड फॉर्म में आपको सारी क्लासेस आपको मिल जाएंगी, जो आपको एक एक करके सभी क्लासेस को देखना है। बाकी वीडियो को शेयर लिस्ट में जरूर ऐड कीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट दिन, हाँ अगले दिन किसी नए चैप्टर के साथ। करेक्ट, आपने रीजनिंग जीवन में कभी पढ़ी हो या ना पढ़ी हो, ठीक है, आपको पहले से ही पढ़ के नहीं आ रहा है। जैसे कि नेक्स्ट चैप्टर आपको हम पढ़ाएंगे क्यूब और क्यूबॉइड, घन और घनाभ, तो आपने पढ़ी हो या ना पढ़ी हो, हाँ चैप्टर वो पढ़ा हो या ना पढ़ा हो, रीजनिंग पढ़ी हो या ना पढ़ी हो, डजेंट मैटर। आप यहाँ पे आइए, आपको लगेगा ही नहीं कि हम पढ़ रहे हैं, ऐसा लगेगा कि सर जी ये तो हम बस किसी को सिखाने वाले हैं अब, ठीक है, किसी को सिखाने वाले हैं। तो बेटा आपको ऐसा नहीं, पंचवर्षीय योजना नहीं करनी है जो कि आप पढ़ाने से पहले आप घर से पढ़ो, करेक्ट, इसके बाद यहाँ पे आके पढ़ो, थर्ड टाइम आप जाके फिर से नोट्स बनाओ, हाँ फोर्थ टाइम आप फिर से रिवाइज करो, और फिफ्थ टाइम में जब आप पेपर देने जाओ तब पढ़ो। तो ऐसी पंचवर्षीय योजना बना के नहीं चलनी है आपको, यहाँ पे आके बस पढ़ना है, उसके बाद डायरेक्ट प्रैक्टिस और रिवीजन, प्रैक्टिस रिवीजन, करेक्ट। यहाँ पढ़ो तीन बार में आपका खत्म। मतलब क्या, यहाँ पे आके पढ़िए, इसके बाद आप नोट्स बनाइए, backup practice revision, backup practice revision, correct. बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अब आपका क्यूब एंड क्यूबॉइड चैप्टर चालू होगा नेक्स्ट क्लास में। वीडियो को शेयर लिस्ट में जरूर ऐड कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए हाँ take care, good bye, love you all. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद।